अंडरवर्ल्ड don दाऊद इब्राहिम को लेकर कई सारी चीजें सामने आती रहती हैं। दुनिया की कई खुफिया एजेंसी दाऊद तक पहुंचने की कोशिशों में लगी हुई है। हाल ही में दाऊद इब्राहिम से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई है। खबरों के मुताबिक underworld don Dawood Ibrahim corona positive आया है। दाऊद को कोरोना वायरस के बाद उसके गार्ड और दूसरे स्टाफ को क्वारंटाइन कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि दाऊद की पत्नी महजबीन को भी क्वारंटाइन किया गया है क्योंकि वो भी कोरोना पॉजिटिव पाई गई है। दोनों के पॉजिटिव आने के बाद उन्हें कराची के हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया है। जैसा कि सभी जानते हैं कि पाकिस्तान में कोरोना के मामले लगातार बढ़ रहे हैं और इसी बीच underworld don Dawood Ibrahim corona positive पाया गया है। आपको बता दें कि दाऊद भारत का सबसे बड़ा दुश्मन है और 1993 में मुंबई में हुए बम धमाके का मास्टरमाइंड भी है और अंडरवर्ल्ड डॉन है। इसके बारे में पूरी दुनिया जानती है, लेकिन परिवार के लोगों के बारे में बहुत कम लोगों को मालूम है क्योंकि दाऊद ने अपने परिवार को हमेशा दुनिया की नज़रों से दूर रखा है। दाऊद की पत्नी महजबीन उर्फ जुबीना जरीन है। इनके चार बच्चे हैं जिनमें तीन बेटियां महारुख, महरीन और मारिया, साथ ही एक बेटा है जिसका नाम मोइन है। अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम हमेशा ही सारी दुनिया में चर्चा में रहा है और न जाने कितनी खुफिया एजेंसी को दाऊद का इंतजार है। और हाल ही में आ रही खबरों के मुताबिक दाऊद इब्राहिम कोरोना पॉजिटिव पाया गया है और इस समय दाऊद इब्राहिम पाकिस्तान में अपने परिवार के साथ छुपकर रह रहा है। इस बात के कई बार सबूत पाकिस्तान को दिए भी गए, लेकिन पाकिस्तान अब तक इस बात को मानने से इनकार करता आया है कि दाऊद इब्राहिम वहां पर छुपा हुआ है। और हाल ही में दाऊद को लेकर ये बड़ी खबर सामने आई है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.